सो हे गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप cursor को, जो कि एक AI code editor है, उसको आप फ्री में कैसे यूज़ कर सकते हो। आज मैं आपको सारे मेथड्स बताने वाला हूं जिनको यूज़ करके आप cursor AI code editor से ज़्यादा अच्छा वर्कफ्लो, वो भी अपने VS Code में कैसे बना सकते हो। एंड गाइस, ये मेथड मैं खुद यूज़ करता हूँ और ये cursor से भी ज़्यादा अच्छा काम करता है। तो cursor के दो मेन फीचर्स हैं। एक है टैब ऑटो कंप्लीट, जिसमें हम कुछ लेटर्स टाइप करते हैं एंड cursor हमको हमारे कोड का कंटेक्स्ट लेकर हमें रिकमेंडेशंस प्रोवाइड करता है एंड हमको बस टैब प्रेस करके उसको एक्सेप्ट करना होता है। ये हमारी प्रोडक्टिविटी को बहुत ही ड्रास्टिकली इंप्रूव कर देता है जब हम कोड राइट करते हैं। इसका जो सेकंड फीचर है वो है चैट का, जिसमें कि आप इसको कुछ भी करने के लिए कह सकते हो और cursor चैट आपको वो करके दे देगा। आप इसमें फाइल भी प्रोवाइड कर सकते हो। तो ये दोनों फीचर्स आप अपने VS Code में कैसे यूज़ कर सकते हो, मैं आपको आज ये बताने वाला हूँ। अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि मैं ऐसे ही AI रिलेटेड वीडियोस बनाते रहता हूँ जो कि एक डेवलपर अपने डेली वर्कफ्लो में यूज़ कर सकता है, क्योंकि मैं खुद एक डेवलपर हूँ और मैं AI को अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए यूज़ करता हूँ। तो अगर आपको भी अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो मैंने आपके लिए एक डायग्राम बनाया है जिसमें बहुत ईजिली मैंने समझाने की कोशिश करी है कि आप cursor के ये दो फीचर्स हैं उनको फ्री में कैसे यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले जो फीचर है जिसका नाम है टैब ऑटो कंप्लीशंस, उसके लिए आप गिटहब का कोपायलट यूज़ कर सकते हो। इसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है जिसको कि आप यूट्यूब में सर्च कर सकते हो, GitHub Copilot for free compile future, ये सर्च करके आपको पहली वीडियो मिल जाएगी हमारी, जिसमें हमने बताया हुआ है कि आप गिटहब कोपायलट को बिल्कुल ही फ्री में कैसे यूज़ कर सकते हो। तो आप इस वीडियो से टैब ऑटो कंप्लीट तो फ्री में कैसे यूज़ करना है वो तो सीख लोगे। अब हम चलते हैं चैट पे। तो चैट के लिए हम एक सॉफ्टवेयर यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है CLINE, और इसका ओल्डर नेम जो था वो Claude Dev था। तो CLINE एक ऐसा एक्सटेंशन है जिसको आप VS Code में डाउनलोड कर सकते हो एंड इसके थ्रू आप कोई भी मॉडल यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास किसी मॉडल का पेड सब्सक्रिप्शन है तो आप उसको भी इसमें यूज़ कर सकते हो, बट अगर आपके पास कोई पेड मॉडल नहीं है तो अभी मैं यही बताऊंगा कि आप कुछ मॉडल्स को फ्री में कैसे यूज कर सकते हो। तो CLINE को रन करने के लिए हमें एक मॉडल की नीड होगी। एनी मॉडल पेड होते हैं, तो अगर आपको कोई मॉडल फ्री में यूज करना है तो उसके थ्री मेथड्स हैं जिसको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जो सबसे ईजी और पहला मेथड है कि गूगल का जो Gemini API है वो गूगल ने हमको फ्री में दे रखा है। तो जो गूगल के जेमिनाई मॉडल्स हैं वो गूगल ने हमें फ्री में दे रखे हैं कुछ Rate Limits के साथ, जिसको आज हम CLINE में यूज करके हम प्रोजेक्ट्स बनाने वाले हैं। तो ये गूगल के जेमिनाई के मॉडल्स हैं जिनको कि आप कुछ हद तक फ्री में यूज कर सकते हो एंड ये मोर देन सफिशिएंट होते हैं। आपको रेट लिमिट की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास काफी मॉडल्स हैं, इनकी जो Rate Limits हैं वो अलग अलग डिफाइंड है। तो अगर एक खत्म होता है तो आप दूसरा यूज कर सकते हो, दूसरा खत्म होता है तो आप तीसरा यूज कर सकते हो, ऐसे हमारा काम चल जाता है। तो अब हम जानते हैं कि इसको यूज कैसे करना है। तो अब हम चलते हैं अपने VS Code पे। तो VS Code में आपको एक्सटेंशंस टैब में जाना है एंड आपको सर्च करना है CLINE. आपको यहाँ पर पहले एक्सटेंशन मिलेगी CLINE की, जिसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक टैब मिल जाएगा CLINE का, आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर CLINE का इंटरफेस मिल जाएगा, यहाँ पर चैट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। देन आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग में। सेटिंग में आपको एपीआई प्रोवाइडर मिलेगा, इसमें आपको गूगल जेमिनाई सेट करना है एंड आपको यहाँ पर अपनी एपीआई की डालनी है। अब गूगल की जेमिनाई की जो फ्री एपीआई की है वो आपको कैसे लेनी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो आपको जाना है अपने ब्राउजर पे एंड आपको सर्च करना है गूगल Gemini API की। आपको पहली यूआरएल मिलेगी गेट अ Gemini API की, इसको आपको क्लिक करना है। ये सब यूआरएल्स जो कि मैं इस वीडियो में दिखा रहा हूँ, इन सबकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। देन आपको यहाँ पर क्लिक करना है get a Gemini API key in Google AI Studio. इसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सब कुछ एक्सेप्ट करके I accept कर लेना है। देन आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट एपीआई की करके, आपको इसमें क्लिक करना है एंड आपकी एक एपीआई की क्रिएट हो जाएगी। आपको इसको कॉपी करना है एंड आपको फिर से CLINE पे जाकर इसको पेस्ट कर देना है और यहाँ पर डन पे क्लिक करना है। आपकी एपीआई की सेव हो जाएगी। अब आप CLINE को यूज़ कर सकते हो, बट यूज़ करने से पहले हमको CLINE को बताना होगा कि हमको गूगल के जेमिनाई का कौन सा मॉडल यूज़ करना है। तो आपको फिर से सेटिंग में जाना है एंड आपको यहाँ पर एपीआई की के नीचे मॉडल सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर बहुत सारे मॉडल मिल जाएंगे। ये सारे मॉडल्स काफ़ी अच्छे मॉडल्स हैं एंड आपको यहाँ पर कोई भी सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ Gemini two point zero flash experimental and यहाँ पर डन पे क्लिक कर देता हूँ। जो एक्सपेरिमेंटल मॉडल्स होते हैं उनमें ज़्यादा रेट लिमिट मिलती है हमको, क्योंकि गूगल को उसको ट्रेन करना है, उसमें एक्सपेरिमेंट्स करने हैं। तो हम गूगल की हेल्प करते हैं उस मॉडल को डाटा प्रोवाइड करके ताकि वो ट्रेन हो जाए। यहाँ पर कुछ थिंकिंग मॉडल्स भी आपको मिल जाएंगे, जैसे कि जो हमारा डीप सीक आर वन है वैसे ही मॉडल होते हैं ये थिंकिंग मॉडल्स। तो मैं यहाँ पर एक कोई मॉडल सेलेक्ट कर लेता हूँ और डन पे क्लिक कर देता हूँ। आपको यहाँ पर मॉडल भी दिख जाएगा कि आप कौन सा करंटली मॉडल यूज़ कर रहे हो। तो अब हम इसको कोई टास्क देते हैं। तो प्रॉम्प्ट लिखने के बाद आपको यहाँ पर दो चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर दो मोड मिलेंगे। एक है प्लान मोड, जिसमें कि CLINE आपका जो प्रॉम्प्ट है उसको एनालाइज करके एक प्रॉपर एक प्लान बनाएगा आपके उस ऐप का जो आप बनाना चाहते हो या फिर आपके कोई भी टास्क का जो कि आपने इसको दिया होगा। एंड सेकेंड चीज़ कि आपको यहाँ पर ऑटो अप्रूव को ऑन कर देना है एंड ऑटो अप्रूव में क्लिक करके आपको सारे टिक कर देना है। अगर आप नहीं करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको बार बार मैनुअली अप्रूव करना पड़ेगा जब भी ये कोई फाइल रीड, एडिट या फिर एग्जीक्यूट कोई कमांड करेगा तो। तो मैं तो सब कुछ टिक रखता हूँ ताकि सब कुछ ऑटोमेटिकली हो जाए। अब हम इसको ट्राई करते हैं। तो मैंने जो मोड है प्लान कर दिया, क्योंकि पहला जो कमांड होता है मैं प्लान में देता हूँ ताकि ये पूरा प्लान करके फिर मैं एक्ट मोड पे स्विच करता हूँ। एक्ट मोड में ये सारी फाइल्स बनाएगा, सारा कोड लिखेगा। तो चलिए अब हम इसको प्रॉम्प्ट दे देते हैं। तो इसने सारा प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर एंड जो प्लान है वो सारा तैयार कर दिया है। आप इसमें इमेजेस में क्लिक करके भी आप देख सकते हैं कि ये क्या करने वाला है एंड जो प्रोजेक्ट का जो स्ट्रक्चर है वो भी इसने डिफाइन कर दिया है। अभी हमसे आस्क कर रहा है कि आपको एक्ट मोड पे क्लिक करना है ताकि ये जो गेम है ये बनाना स्टार्ट कर दे। तो मैं यहाँ पर एक्ट मोड में क्लिक कर देता हूँ एंड आप, आप देखना कि ये सारी फाइल्स भी बना देगा ऑटोमेटिकली एंड सारा कोड ये अपने आप ही कर देगा।
इसने एक पूरा एप्लीकेशन जो कि एक गेम वेबसाइट है, इसने दो मिनट में बना के तैयार कर दिया है एंड ये बिल्कुल ही फ्री में हुआ है आपके सामने। अब ये रिक्वेस्ट कर रहा है कि ये कमांड आपको रन करनी है या नहीं। तो अगर मैं रन कमांड करूँगा तो ये ओपन कर देगा इस index dot H T M L को। एंड अब देखते हैं, ये देखो सारा ऐप इसने बना के रेडी कर दिया। तो अब हम इसको ट्राई कर लेते हैं एक बार। यहाँ पर मैंने एक्स कर दिया है, zero then X then zero then X then zero then X then zero then X. So it's a draw. किसी को एक बार जिता कर देखते हैं, zero X zero X, player X wins. तो इसने बहुत ही इजीली हमारे गेम को रेडी कर दिया है। अब मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो इससे आप सिर्फ ऐप नहीं, आपके पास अगर कोई एक ऑलरेडी मेड ऐप है या फिर आपके पास कोई कोड है, अगर उसमें कोई बग है तो आप उसको भी इसके थ्रू सॉल्व करवा सकते हो। आपको बस यहाँ पर लिखना है कि आपको क्या सॉल्व करवाना है। एंड अगर आपकी यहाँ पर जो लिमिट है, वो रेट लिमिट जो गूगल ने अप्लाई करी है यहाँ पर, अगर आपकी वो खत्म हो जाती है तो आप यहाँ से कोई भी दूसरा मॉडल सेलेक्ट कर लेना। एंड अगर आपकी उसकी भी खत्म हो जाती है तो फिर से दूसरा मॉडल कोई सिलेक्ट कर लेना। ऐसे करके आप इसको अनलिमिटेड यूज़ कर सकते हो। ये रेट लिमिट छोटे टाइम के लिए होती है, जैसे कि मिनट्स, आवर्स, तो आपको ये इतना इफेक्ट नहीं करेगी, आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हो। अब हम हमारे सेकंड मेथड की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा रन मॉडल लोकली, जिसमें हम अपने मॉडल को लोकली रन करेंगे अपने पीसी में। ये मेथड सिर्फ उनके लिए काम करेगा जिनके पास एनवीडिया का जीपीयू है या फिर हाई कॉन्फ़िगरेशन का कोई मैक है। तो अगर आपके पास कोई पावरफुल पीसी है जिसमें रैम अच्छी खासी है, तो आप कोई भी एक open source model locally run कर सकते हो एंड आप उसको यूज कर सकते हो Cline के अंदर। एंड ये करना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। हम इसके लिए यूज करेंगे ओलामा, जो कि हमें कोई भी ओपन सोर्स मॉडल फ्री में अपने पीसी में चलाने का मौका देता है। तो आपको इस वेबसाइट पे जाकर आपको इसको सेटअप कर लेना है एंड आप यहाँ से कोई मॉडल यूज कर सकते हो। आप डीप सीक आर वन भी यूज कर सकते हो। इसका सारा सेटअप के इसको कैसे सेटअप करना है ये मैंने ऑलरेडी अपनी गिटहब कोपायलट वाली वीडियो में बताया हुआ है। आप यहाँ पर चैप्टर्स में जाकर थोड़ा स्क्रॉल करना एंड आपको यहाँ पर एक चैप्टर मिलेगा रन लोकली करके। आपको यहाँ से इसको देखना स्टार्ट करना है एंड यहाँ पर पूरा ओलामा का सेटअप बताया हुआ है मैंने, क्या वो कैसे ओलामा को सेटअप करके कैसे उसको रन करना है। जैसे आप सेटअप कर लोगे आपको बस यहाँ पर ओलामा अपना रन कर देना है एंड आपको Cline में जाना है एंड Cline में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ओलामा का, आपको इसको सिलेक्ट कर देना है एंड आपको यहाँ पर अपने ओलामा में इंस्टॉल्ड सारे मॉडल्स मिल जाएंगे। आप इसमें से कोई भी यूज़ कर सकते हो। मेरा जो मैक है वो आठ जी बी रैम का है, जो कि बहुत ही लो एंड है, तो मैं इसको यूज़ नहीं करता हूँ, बट जिसके पास हाई एंड पीसी है वो इसको ट्राई कर सकता है, उसके लिए बहुत अच्छा वर्क करेगा। एंड बाकी सारा जो प्रोसेस है वो सेम ही रहेगा। आपको यहाँ पर डन करके आप जस्ट यूज़ कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर डीप सीक आर वन लिखा हुआ है। तो अब हम चलते हैं अपने थर्ड मेथड की तरफ, जो कि है गिटहब कोपायलट मॉडल्स। तो जो गिटहब का जो कोपायलट है वो हमको कुछ मॉडल्स फ्री में यूज़ करने के लिए प्रोवाइड करता है। तो अगर आपके पास गिटहब कोपायलट है, जो कि आप इस वीडियो को देखकर ले सकते हो, तो आपको उसमें बहुत सारे मॉडल्स फ्री में मिल जाएंगे, जैसे कि ओपन ai का G P T four O, Claude का सोनेट एंड क्लॉड का जो थ्री पॉइंट सेवन सोनेट है वो भी आपको अनलिमिटेड मिल जाएगा इसके प्रो प्लान में। एंड बहुत सारे और भी मॉडल्स हैं जो कि आपको फ्री मिल जाएंगे। तो Cline में गिटहब कोपायलट के ये मॉडल्स यूज़ करने के लिए आपको Cline में जाकर सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाकर आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है VS Code LM API and ये आपका तभी आएगा अगर आपका को पायलट पहले से सेटअप होगा तब। अगर आपका को पायलट पहले सेटअप है एंड आपने अपने गिटहब अकाउंट से इसको लिंक करके रखा हुआ है, जो कि बहुत ईजी टास्क है, आपको बस एक्सटेंशन टैब में जाकर यहाँ पर सर्च करना है को पायलट एंड आपको GitHub Copilot and GitHub Copilot chat install कर लेने हैं एंड आपको ऑटोमेटिकली लॉगिन पॉपअप आ जाएगा, जिसको कि आप अप्रूव कर सकते हो अपने गिटहब अकाउंट में लॉगिन करके। जैसे आप लॉगिन कर लोगे आपको Cline में यहाँ पर एक ऑप्शन आने लगेगा चूज लैंग्वेज मॉडल का, VS Code LM API select करने के बाद। तो जो भी मॉडल कोपायलट प्रोवाइड करता है वो आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। तो हम इसको ट्राई करते हैं एक बार। यहाँ पर मैं डन करता हूँ। अब हम इसको बोलेंगे इस एप्लीकेशन को इम्प्रूव करे। तो मैं इसको यहाँ पर कह रहा हूँ कि इसकी जो स्टाइलिंग है वो इसको इम्प्रूव कर दे एंड उसमें डार्क मोड भी ऐड कर दे। तो इसको एग्जीक्यूट करने से पहले मैं इसको प्लान मोड में शिफ्ट कर देता हूँ एंड मैं इसको ये जो प्रॉम्प्ट है वो दे देता हूँ। इसने सब कुछ प्लान कर लिया है। अब हम इसको एक्ट मोड पे शिफ्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इसने जो अपना टास्क है वो सारा कंप्लीट कर दिया है। तो अब हम इसको चला के देखते हैं कि इसने कैसा काम किया है। तो आप देख सकते हैं इसने एक बटन ऐड कर दिया है जो कि आई थिंक डार्क मोड होगा एंड यस ये डार्क मोड है, बट ये पूरे पेज पे नहीं आ रहा है, तो ठीक है, बट इसको ट्राई कर लेते हैं इस गेम को एक बार। यस, तो इसने काफ़ी इंप्रूव कर दिया, इसने होवरिंग इफेक्ट्स एंड यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट ला दिया है, इसने एनिमेशंस वगैरह लगा दिए हैं। तो आप Cline को यूज़ करके कुछ भी आप इससे करवा सकते हो एंड इसके पास आपके फाइल्स का, आपके टर्मिनल का एंड आपके ब्राउज़र का सबका एक्सेस होता है। ये चीज़ें रन करके भी देखता है, अगर कोई एरर आता है तो उसको फिक्स कर देता है ऑटोमेटिकली। तो गाइज़ यही था आज की इस video में। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके मेरे को बताओ, मैं आपको तुरंत ही रिप्लाई कर दूंगा उस कमेंट का। एंड ai से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस इस चैनल पे पब्लिश होने वाली हैं बहुत ही जल्दी, तो आप मेक श्योर कर लो कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इससे मेरे को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी नई नई वीडियो पब्लिश करने के लिए। तो गाइस यही था आज की इस video में। तब तक के लिए let's keep compiling the future.